नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त aman bhagat और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप कैसे करके बड़ी ही आसानी से अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में flash message को बंद कर सकते हो। तो दोस्तों आपको पता ही होगा, जिसको हम लोग flash message भी बोलते हैं और बहुत सारे लोग जो कि उसको Class 0 message भी बोलते हैं, ठीक है। वो होता क्या है कि जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा, कुछ इस टाइप का मैसेज रहता है। जब भी हम लोग अपने फ़ोन में कुछ भी चला रहे हैं, जैसे कि कभी हम लोग वीडियो प्ले करके देख रहे हैं, ठीक है, कभी हो सकता है हम लोग कुछ इंटरनेट पे कुछ भी ब्राउज कर रहे हैं, कभी गाना सुन रहे हैं या कुछ भी, कभी भी गेम वगैरह भी खेलते रहते हैं, तो कभी भी जो कि है ना वो flash message screen के ऊपर आ जाता है और जो टास्क कर रहे हो टास्क रुक जाता है एंड ऊपर में आके डिस्प्ले करने लग जाता है, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग रहता है, बहुत ज़्यादा आपको परेशान करेगा। और होता क्या है कि बहुत सारे सिम में तो ऐसा पंगा है कि बार बार दिन भर में जो कि लगातार बहुत बार flash message आता है, जिससे बहुत सारे लोग परेशान भी हो जाते हैं, पर उनको ये समझ में नहीं आता है कि कैसे करके उसे बंद करते हैं। तो अगर आपको भी समझ में नहीं आ रहा है कि भाई आप अपने फ़ोन में इसे कैसे करके बंद कर सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में सिखाने वाला हूँ कि आप कैसे करके इसे बड़े ही आसानी से बंद कर सकते हो। आप खाली वीडियो को पूरा ध्यान से देखो और जो जो स्टेप्स मैं आपको बताता हूँ वो अपने फ़ोन के ऊपर अप्लाई करो एंड उसके बाद जो कि है कभी भी आपके फ़ोन में आपको flash message या आप कह सकते हो Class 0 message आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। आपका फ़ोन एकदम स्मूथली चलेगा, आप चाहे गेमिंग करो, वीडियो देखो, गाना सुनो, ब्राउजिंग करो, कुछ भी करो, ठीक है, कभी भी आपके फ़ोन में flash message पॉपअप होके नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीखते हैं कि ये सब कैसे करके सेटिंग किया जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो इधर में मेरे पास मेरा एंड्रॉयड फ़ोन है और अभी जो कि है मैं आपको लाइव प्रोसेस पूरा सिखाने वाला हूँ कि आप कैसे करके बड़े ही आसानी से अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में flash message को बंद कर सकते हो, या जिसको हम लोग Class 0 message भी बोलते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग के फ़ोन में जब वो मैसेज आता है तो इधर स्क्रीन के ऊपर जब पॉपअप होता है तो उसमें लिखा आता है flash message और बहुत लोग का लिखा आता है Class 0 message, ठीक है। तो एक ही रहता है, flash message बोलो या Class 0 message बोलो, क्योंकि दोनों पॉपअप ही होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप उसको कैसे करके परमानेंटली बंद कर सकते हो। तो उसके लिए क्या करना है, आपका जो फ़ोन होता है ना, आपके फ़ोन में देखो एक मैसेजिंग का ऐप रहता है जिसमें आप मैसेज वगैरह देखते हो, जो भी मैसेज आता है आपको सिंपली उस ऐप को ओपन कर देना है। आप उसको ओपन करोगे कुछ इस तरीके से खुल के आ जाएगा। ये खुलने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर में जो इधर ये 2 डॉट दिया हुआ है, आपका हो सकता है 3 डॉट भी दिया हो, तो आपको सिंपली इस डॉट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो इधर आपको सेटिंग्स का बटन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एडवांस सेटिंग्स देखने को मिलता है, आपको एडवांस सेटिंग्स पे क्लिक करना है एंड उसके बाद जो कि है कुछ इस टाइप के ऑप्शंस वगैरह खुल के आ जाएंगे। एडवांस सेटिंग्स के अंदर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अलाउ फ्लैश मैसेजेस। ये बाय डिफॉल्ट ऑन रहता है। आपको क्या करना है, इस पे ऐसे क्लिक करके इसे off कर देना है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो इधर लिखा भी है allow flash messages from carriers and service providers, they are usually push during calls, ठीक है। तो इधर लिखा भी है कि वही जो सर्विस प्रोवाइडर्स रहते हैं, जैसे कि आपका जो भी सिम है, एयरटेल है, वी आई है, जियो है, वो लोग ही जो बेसिकली जो कि है ये मैसेज वगैरह भेजते हैं flash message. तो वो अगर आप इस पर क्लिक करके इसे off कर देते हो ना इस तरीके से, तो फिर आपके फ़ोन में कभी भी flash message नहीं आएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने जो कि है अलाउ flash message के बटन को off कर दिया है। ऐसे आपको off कर देना है एंड उसके बाद सिंपली आप ये सब कट कर दो, कुछ कुछ और नहीं करना है, ठीक है। बस आप इतना सही सेटिंग कर देते हो, फिर आपके फ़ोन में कभी भी flash message screen के ऊपर पॉपअप नहीं आएगा। आप जो कि है बड़ी ही आसानी से अपने फ़ोन में वीडियो देखो, गेम कर, गेम खेलो, कुछ भी करो, ठीक है, कभी भी आपको flash message आके डिस्टर्ब नहीं करेगा स्क्रीन के बीच में। तो इसी तरीके से आप जो कि है flash message को off कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।